नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे news channel ten news India में। मैं हूं आपके साथ हिमांशु शर्मा। जी हां, आज Uttar Pradesh institute of design जो कि एकेटीयू का एक इंस्टीट्यूट है और इंडस्ट्रियल एंटरप्रेन्योरशिप एसोसिएशन के बीच एक एमओयू साइन हुआ है। अब हम हमारे जो UPID के जो डायरेक्टर हैं डॉक्टर प्रवीण पचौरी जी, सर्वप्रथम तो सर आपका बहुत बहुत स्वागत है TEN NEWS में। इनसे जानेंगे कि आज के इस एमओयू का क्या उद्देश्य था और इसका संक्षिप्त विस्तार संक्षिप्त रूप में आप हमारे सामने रखिए कि इसका क्या उद्देश्य था सर।
ये जो हमारा संस्थान है Uttar Pradesh institute of design, ये प्रदेश का अकेला संस्थान है जो bachelor of design, master of design, AICTE approved programme run करता है।
जी। जी।
माननीय मुख्यमंत्री ने 2017 में इस संस्थान की स्थापना कराई, इस विजन के साथ कि जो हमारे उत्तर प्रदेश के आर्टिसान्स के उत्पाद हैं उनको अंतर्राष्ट्रीय पहचान मिले।
जी।
जो कंपनियां हमारे प्रदेश में काम कर रही हैं, विशेष रूप से हमारे गौतम बुद्ध नगर में काम कर रही हैं, उन कंपनियों में जो प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं उन प्रोडक्ट्स की क्वालिटी को, उन प्रोडक्ट्स के डिज़ाइंस को हम पेटेंट कराएं और अंतर्राष्ट्रीय बाजार के अनुरूप उन्हें तैयार करें, जिससे कि हमारी कंपनियों को बड़े ऑर्डर्स मिलें और जो उनकी उत्पादन के अनुपात में लाभ की प्राप्ति होती है वो लाभ अधिक से अधिक हो। ये जो आज का प्रोग्राम है ये भी इसी दिशा में है कि हमारी जो इंडस्ट्री है वो संस्थान के साथ एमओयू करके संस्थान के अध्यापक और शिक्षकों के साथ जुड़कर काम करें। जो कंपनियों को डिज़ाइन की ज़रूरत पड़ती है, प्रोडक्ट डिज़ाइन के लिए हो, इंटीरियर डिज़ाइन के लिए हो, एर्गोनॉमिकल डिज़ाइन के लिए हो, सभी तरह के डिज़ाइंस में, क्योंकि हमारे पास एक्सपर्ट प्रोफेसर्स हैं, हमारे पास एमबीए डिपार्टमेंट है जहाँ प्रोफेशनल अवेलेबल हैं, जो हमारे स्टूडेंट्स हैं वो डिज़ाइन के सॉफ्टवेयर में महारत रखते हैं, तो कंपनियों की बहुत सारी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए बड़ी आसानी से हम लोग उनको सहायता कर सकते हैं। इससे उनके जो उत्पाद हैं उनको आईपीआर गेट प्राप्त करने में मदद मिलेगी और आईपीआर अगर उस प्रोडक्ट का रहेगा तो पूरे अंतर्राष्ट्रीय बाजार में उस प्रोडक्ट को चैलेंज नहीं किया जा सकेगा।
जी।
दूसरा, क्योंकि ये एक ऐसा एरा है जहां लोग कहते हैं आइडिया इज मनी. कंपनी सारे उत्पादों को खुद ना डिजाइन कर सकती है, ना इतने आइडियाज जनरेट कर सकती हैं। तो बहुत सारे देश के युवा ऐसे हैं जिनके पास आइडियाज होते हैं लेकिन वो कंपनी खड़ी नहीं कर सकते। तो अगर वो अपने आइडियाज को इनोवेशन में कन्वर्ट करते हैं, उसको आईपीआर की मदद से रजिस्टर कराते हैं, चाहे पेटेंट की फॉर्म में हो, डिज़ाइन की फॉर्म में हो, उनको जो हमारी इंडस्ट्रीज हैं वो प्रोडक्ट्स के रूप में डेवलप करके समाज के सामने ला सकती हैं।
जी। जी।
तो इसमें उन छात्रों को, उन लोगों को जो आईपीआर अपना जो है कंपनी को दे रहे हैं रॉयल्टी बेस पर जो है, उनको भी आमदनी होगी और कंपनियों को रोज नए उत्पाद मिल पाएंगे जो अंतर्राष्ट्रीय मानकों के अनुरूप बने हुए होंगे।
जी सर, जैसा कि अभी हमने सर से जाना कि किस तरीके से शिक्षण संस्थान और उद्योगों के बीच ये एमओयू एक सेतु का कार्य करेगा। हमारे साथ इंडस्ट्रियल एंटरप्रेन्योरशिप एसोसिएशन के एमएसएमई मेंबर गुरदीप सिंह जी भी मौजूद हैं। हम उनसे बातचीत करेंगे कि इस एमओयू का उद्देश्य और उनकी नजर में इसकी क्या परिभाषाएं और क्या मानक हैं। जी सर।
यह एक बहुत अच्छा कदम है जो कि हमारी एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी साहब और बाकी ऑफिस बेयरर्स ने यूपी डिज़ाइन इंस्टीट्यूट के साथ टाई अप करके ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया। ये एमओयू हम साइन कर रहे हैं। इससे हम सभी एमएसएमई के जो ओनर्स हैं वो लाभान्वित होंगे और उस लाभ उस लाभ जो होगा उसका सारे का सारा फ़ायदा राष्ट्र निर्माण को भी मिलेगा। बिकॉज़ हम लोग जब बिज़नेस शुरू करते हैं तो हम बहुत छोटे स्केल से करते हैं। हमारे पास उस वक्त उतनी पूंजी नहीं होती, उतनी हमारे पास साधन नहीं होते, उतने हमारे पास अभाव होता है इवन स्किल सेट का भी। तो आज अगर हमें इस यूपी की एक बड़ी kind of design institute is kind of one of the best, अगर हमें उनका साथ सहयोग और उनकी मेंटरशिप और उनकी गाइडेंस मिलेगी तो हम लोग क्या अपने जो प्रोडक्ट आज बना रहे हैं उसकी गुणवत्ता बेहतर कर पाएंगे, उसको हम इम्प्रूव कर सकेंगे और हम अपने सारे प्रोडक्ट्स को एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लेके जा सकेंगे। इसमें इनका सहयोग बहुत उचित रहेगा। और ये जो आज एक शुरुआत हुई है, मैं कहूँगा कि ये हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का जो मिशन है, जो उनका एक विजन है कि मुझे हमें फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी की तरफ जाना है, हम लोग we can beat China if we get this kind of guidance, we can definitely beat China. और हम अपने पीएम का जो एक सपना है उसे जल्दी ही साकार कर सकते हैं। धन्यवाद।
जैसा कि हमने सर से जाना कि उद्योग की राह में ये जो है एक बीज का कार्य करेगा और जो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का सपना है उसे साकार करने का प्रयास करेगा। मैं Himanshu Sharma, ten news India, ten news से बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर।